नमस्कार दोस्तों, आज बात होने वाली है Driving Licence के बारे में। कुछ साल पहले तक अगर हम बात करें तो लाइसेंस बनाने के लिए हमें जाना होता था RTO ऑफिस, वहां जाकर डॉक्यूमेंट सबमिट करते थे, फिर हमारा लर्नर बनता था, फिर जो है टेस्टिंग देकर हमारा DL यानी कि Driving Licence बनता था। फिर जो उसके बाद नई सर्विस शुरू की गई जिसमें कि ऑनलाइन आपके डॉक्यूमेंट वाले सारे काम जो है खत्म हो जाता है, आपको RTO जाना है, सिर्फ टेस्टिंग देना है, फिर आपका लाइसेंस बन जाएगा। लेकिन अब जो है नई सर्विस आई है दोस्तों, जिसमें आपको RTO जाने की जरूरत नहीं है, टेस्टिंग देने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपका लाइसेंस जो है बन जाएगा। लेकिन फिर भी इसमें जो है आपका फायदा कम नुकसान ज्यादा है। कैसे, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। देखिए, मैं यहाँ पे सरल भाषा को इस्तेमाल करते हुए आपको समझाने की कोशिश करूंगा, उम्मीद है आपको समझने में आसानी होगी। सबसे पहले की अगर हम बात करें तो पहले जो है आप जब RTO ऑफिस जाते थे लाइसेंस बनाने के लिए, बहुत साल पहले की बात मैं कर रहा हूँ, जब जाते थे तो वहां पे RTO ऑफिस में चीजें लोगों को समझ में नहीं आती थी, कहाँ कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, कहाँ सिग्नेचर देना है, कहाँ फोटो खिंचवानी है, कहाँ पर जाकर टेस्टिंग देना है। तो इसके लिए जो दलाल होते थे RTO ऑफिस के अंदर, बहुत सारे दलाल, वो आपके पास आएंगे, आपको बोले सर आप बैठो, हम यहाँ पे आपका सारा काम कर देते हैं, लेकिन आपका लाइसेंस जो है 500 का, उसके लिए हम आपको चार्ज करेंगे 2000 रुपये। तो यहाँ पे एक सीधा साधा आदमी समझ नहीं पाता, बोलता है चलो भैया ठीक है, जो करना है करो। और ये जो 500 रुपये चार्ज है वो भी कोई बताएगा नहीं, डायरेक्ट बोलेंगे 2000 रुपये आपको लगेंगे। तो लोगों को लगता है शायद हो सकता है यही चार्ज होगा। अब यहाँ पे क्या होगा, आपके डॉक्यूमेंट लेके चले जाएंगे ऑफिस के पीछे से, ऑफिस के अंदर जाकर आपका काम करवाएंगे। और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको चीजें समझ में आता है कि कहाँ पे क्या करना है, वो अपना काम खुद से करते हैं और यहाँ पे अपना पैसा बचाते हैं। तो वो लोग लाइन में लगे होंगे लेकिन फिर भी उनका काम नहीं हो रहा होगा, और ये जो बंदा 2000 रुपए दिया हुआ, एक्स्ट्रा चार्ज दिया हुआ है दलाल को, उसका काम जल्दी हो जाएगा। कैसे होगा, ये दलाल जो अंदर गया हुआ है, ये जो 500 के बदले में 2000 इसने लिया हुआ है, इसमें से एक छोटा सा कमीशन ऑफिस के अंदर बैठे ऑफिसर के पास जाता है। इसलिए इसका काम जो है पहले होता है, क्योंकि यहाँ पे ये लोग भाईचारा अपना दिखाते हैं। और ये जो दलाल है, ये सारे ऑफिसर्स को या ऑफिसर्स सारे जो है इन दलालों को नाम से जानते होंगे। आप ध्यान <laughs> दीजिएगा, कभी किसी ऑफिस में जाकर देखिएगा, कोई भी ऑफिस में ये जो बाहर घूम रहे होते हैं इनको नाम से वो लोग जानते हैं, क्योंकि उनका कमाई इनसे आता है। अब चलिए ठीक है, वो बात वहां पे रही, इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, बात करते हैं ऑनलाइन वाली। जब सरकार को लगा कि यहाँ पे लोगों को ज्यादा लूटा जा रहा है, ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू करते हैं जिसमें कि लोगों को यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा चार्ज देना ना पड़े। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, सीधे साधे लोगों की हमारे समाज की कोई कोई कमी नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन खुद से नहीं कर पाते हैं, जाएंगे किसी कैफे में या तो फिर किसी जो जानकार है उसके पास। तो यहाँ पे जो चार्ज इनको लग रहा है उससे ज्यादा वो ले लेगा पहले, यानी कि कैफे वाला पहले यहाँ पे आपसे ज्यादा ले लिया। अब आप जाओगे, प्रिंट आउट वगैरह आपको देके भेज देगा कि RTO आपको जाना है टेस्टिंग देने के लिए। जब आप RTO जाओगे तो यहाँ पे दलाल फिर आपको पकड़ेगा कि सर आपका टेस्टिंग जो है मैं काफी आसान करा दूंगा और यहाँ पे आपका जो नंबर भी है काफी ज्यादा है, मैं आपको पहले जो नंबर में ला दूंगा, वगैरह वगैरह बोल के आपसे यहाँ पे पाँच सौ हजार रुपए ले लेंगे, यानी कि आम आदमी का फिर से जो है लग गया। चलो ठीक है, इसके बारे में भी ज्यादा बात नहीं करेंगे। अब बात करते हैं नई वाली सर्विसेज के बारे में। तो नया में क्या होता है, देखिए आपको RTO जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपके एरिया में आपको एक ऐसा ड्राइविंग स्कूल ढूंढना होगा जिसको सरकार की तरफ से मान्यता प्राप्त हुआ है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे ड्राइविंग स्कूल्स है जिनको सरकार की तरफ से मान्यता मिल चुकी है कि वो लाइसेंस बना सकते हैं लोगों के। तो वहां जाकर आपको गाड़ी चलानी सीखनी होगी, उसके बाद वो लोग एक सर्टिफिकेट इशू करेंगे, उस सर्टिफिकेट के जरिए लाइसेंस जो है आपके घर पर आ जाएगा। यहाँ ड्राइविंग के साथ में लाइसेंस का भी चार्ज जो है जुड़ा हुआ रहता है। आप टू व्हीलर फोर व्हीलर किसका बनाओगे उस हिसाब से आपसे यहाँ पे चार्ज जुड़ा हुआ रहता है। लेकिन अगर यहाँ पे बात करें ब्लैक की, तो यहाँ पे किस तरह से होगा, देखिए एक मतलब ड्राइविंग सीखने का जो टाइम होता है वो पंद्रह दिन, बीस दिन या पच्चीस दिन, एक महीने का होता है। ये लोग क्या कहेंगे कि सर आपको हम तीन दिन में सिखा देंगे, लेकिन जो तीन हज़ार का लाइसेंस है उसके लिए आप हमें पाँच हज़ार दे दो, हम आपको तीन दिन में सिखाएंगे और लाइसेंस आपका इशू कर देंगे। समझ रहे हो ना मेरी बात को? ऐसा हो सकता है, क्यों नहीं होगा? क्योंकि ऑफिस के अंदर जब एक ऑफिसर लूट सकता है, जब कुछ दलाल मिलके ऑफिस के अंदर घुस सकते हैं, तो फिर ऐसा क्यों नहीं हो सकता है? आपने तो लाइसेंस दे दिया डायरेक्ट स्कूल्स में, मुझे तो ऐसा लगता है कि आपने तो लाइसेंस दे दिया डायरेक्ट लोगों को कि लूटो भैया, तुम अपने घर बैठ के लूटते रहो। मैं ये नहीं कहता हूं कि हर जगह ऐसा होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है, ये पॉसिबल है। मुझे तो डर इस बात का है कि बिना गाड़ी चलाना सिखाए लाइसेंस इशू ना कर दिया जाए लोगों के, क्योंकि RTO ऑफिस के अंदर में बहुत जगह ऐसा हुआ है, मैं खुद जानता हूं कि जहां आपकी टेस्टिंग होती है, टेस्टिंग के दौरान कुछ पैसे देकर टेस्टिंग देने नहीं दिया जाता है। पैसे आपने दे दिया, बस आप पास हो गए, आपका चलो लाइसेंस बन गया। तो ऐसे लोग आके क्या करेंगे? जाहिर सी बात है एक्सीडेंट करेंगे, लोगों की जान लेंगे। ये तो मेरा नजरिया था, हो सकता है मेरा नजरिया गलत हो, मुझे कमेंट में जरूर बताना कि मैं सही हूं या गलत। आज के इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। फिलहाल मैं चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।